नमस्कार, स्वागत है आप सभी का SANSKRITI IAS के YouTube प्लेटफॉर्म पर। मेरा नाम है शुभम और आज हम बात कर रहे हैं एक महत्वपूर्ण टॉपिक पर जो जुड़ा है बिहार राज्य से। हाल फिलहाल में एक वीडियो सोशल मीडिया हैंडलर्स पर बहुत तेजी से क्रॉल हो रहा है। वीडियो बता रहा है एक ऑपरेशन के बारे में जो YouTube की वीडियो को देखकर करा गया है, जिससे मरीज की मृत्यु भी हो गई है। हम सभी जानते हैं YouTube एक सोशल मीडिया एप्लीकेशन है जिसमें हमें वीडियो के माध्यम बहुत सारा ज्ञान और बहुत सारी सामग्री मिलती है जिसे हम सीखते भी हैं, जैसे कि फूड रेसिपीज, स्टॉक मार्केट से related information, educational videos, dance, music और भी अन्य। बट इसका मतलब ये नहीं कि अगर हम मेडिकल की फील्ड की कोई वीडियो देख रहे हैं तो हम डॉक्टर और सर्जन बन जाए। हमें कोई भी राइट नहीं है किसी को भी या फिर किसी व्यक्ति को लाकर उसकी बॉडी के साथ चीरफाड़ कर उसे ऑपरेशन का नाम दे और खुद अपने आप को सर्जन का नाम दे दे। तो ये मामला बिहार राज्य के सारण जिले का है, जहां पर ऐसा एक व्यक्ति द्वारा खतरनाक काम करा गया है। आइए समझते हैं कि क्या है पूरा का पूरा मामला और क्यों है ये चर्चाओं में। बिहार के सारण जिले में एक किशोर लड़के की मौत हो गई है। परिजनों का आरोप है कि डॉक्टर ने YouTube पर वीडियो देखकर किया था ऑपरेशन। घर वाले आरोप लगा रहे हैं हमारा जो घर का बच्चा है जिस भी मरीज की मृत्यु हुई है वो कारण डॉक्टर का है और डॉक्टर ने YouTube की वीडियो को देखकर ऑपरेशन करा है। अब बच्चा जो है वो मात्र पंद्रह वर्ष का है और उसे शिकायत थी पेट में दर्द की और वॉमिट की। तो घर वालों ने अपने नज़दीकी अस्पताल में उसे भर्ती कराया। अस्पताल का नाम गणपति सेवा सदन अस्पताल है। इसके बाद एक झोला छाप डॉक्टर सामने आता है जिसका नाम अजीत कुमार पुरी बताया जा रहा है। ये बिना घर वालों की अनुमति लिए बच्चे का ऑपरेशन कर देता है। हम सभी जानते हैं जब ऑपरेशन सर्जरी वगैरह बड़े ऑपरेशंस करे जाते हैं तो घर वालों से डॉक्यूमेंट्स पर साइन करवाए जाते हैं कि वी आर नॉट रिस्पॉन्सिबल अगर व्यक्ति को कुछ हो जाता है। बट यहाँ तो डॉक्यूमेंट का डी भी नहीं है, इवन घर वालों से तो पूछा भी नहीं करा और ऑपरेशन कर दिया गया। अच्छा, अब बताया जा रहा है ये जो झोला छाप डॉक्टर है ये एक प्राइवेट डॉक्टर के क्लिनिक में काम करता है एज एन कंपाउंडर, और ये डॉक्टर के साथ ऑपरेशन थिएटर्स भी आया जाया करता था। वहीं पर थोड़ा बहुत इलाज करना सीख गया और इलाज में हम समझ सकते हैं कि बुखार की दवा देना सीख गया, सिर दर्द की दवा देना सीख गया, बट ये तो ऑपरेशन ही सीख रहा है। ऑपरेशन जो इसके द्वारा सीखा गया है थोड़ा बहुत, उसे इस छोटे से बच्चे पर इम्प्लीमेंट कर दिया और इसकी जान चली गई।
अब घर वालों द्वारा आरोप है कि YouTube की वीडियो देखकर ऑपरेशन किया गया। ऑपरेशन के दौरान बच्चे की हालत काफी ज्यादा नाजुक हो गई, काफी सीरियस कंडीशन देखने के लिए मिली। तो इसी को देखते हुए ये जो डॉक्टर है ये किशोर को यानी कि इस बच्चे को खुद एम्बुलेंस पर पटना अस्पताल ले जाता है, यानी कि एम्बुलेंस कर पटना हॉस्पिटल की तरफ लेके जाता है और बच्चा बीच में ही दम तोड़ देता है। अब लड़के की मौत के बाद डॉक्टर फरार हो गया। इतना इररिस्पॉन्सिबल बंदा और व्यक्ति जो इवन डॉक्टर के साथ ही रहता है, लाइफ की तो वैल्यू कर ही सकता है, उसको छोड़कर फरार हो गया है बीच में। अब मृतक जो बच्चा है जिसकी मौत हुई है उसकी पहचान मोडूरा थाना क्षेत्र के भोवालपुर गांव निवासी गोलू साहा पिता चंदन साहा के रूप में करी गई। यानी कि बच्चे का जो नाम है वो गोलू है, गोलू साहा है और पिताजी का नाम चंदन साहा है। इनके पिताजी काफी ज्यादा बोल रहे हैं वीडियोस में, अगर आपने देखी भी हो तो। इसकी जो रिपोर्ट दर्ज करी गई है वो सारण पुलिस द्वारा ही करी गई है। डॉक्टर कुमार आशीष के अनुसार पूरा का पूरा मामला दर्ज कर लिया गया है। गोलू जो किशोर है इसकी मौत कैसे हुई है इसे समझ लेते हैं। हमने जाना कारण YouTube है और वीडियो है। इसके बाद ऑपरेशन जब करा गया तो गॉल ब्लैडर के पास की जो नस है वो कट गई। इन्होंने स्टिच करा, टांका लगाया, टांका गलत लगा और वो लंग्स के साथ सट गया। आफ्टर that उसकी बॉडी में यानी कि बच्चे की बॉडी के अंदर काफी ज्यादा इंटरनल ब्लीडिंग हुई है जिससे इसकी मौत हो गई है। तो ये मौत हुई है इस प्रकार। अब समझ लेते हैं कौन कर सकता है ऑपरेशन और सर्जरी। डॉक्टर कर सकते हैं, सर्जन कर सकते हैं, as we all know, but तरीका क्या है उसे समझ लेते हैं। चिकित्सा क्षेत्र में ग्रेजुएशन, एलोपैथी डॉक्टर बनना है तो डॉक्टर बनने की पढ़ाई के लिए सबसे पहले एमबीबीएस करना पड़ता है। एमबीबीएस बैचलर ऑफ मेडिसिन और बैचलर ऑफ सर्जरी कहलाता है। अच्छा, एमबीबीएस में मेडिकल यानी कि मेडिकल फील्ड की सभी जानकारी, इंफॉर्मेशन, फर्स्ट एड की पढ़ाई करवाई जाती है। अब एमबीबीएस होने के बाद पोस्ट ग्रेजुएशन होती है, एक ग्रेजुएशन, उसके बाद पोस्ट ग्रेजुएशन। पोस्ट ग्रेजुएशन जो होती है वो मुख्य रूप से हायर स्पेशलाइज्ड कोर्स कहलाते हैं। हायर स्पेशलाइज्ड कोर्स में आप पढ़ते हैं एक नॉन सर्जिकल बीमारियों के लिए और दूसरा पढ़ते हैं सर्जिकल ऑपरेशंस के लिए। जब नॉन सर्जिकल बीमारियों के लिए पढ़ाई करी जाती है तो एमडी करी जाती है और एमडी की पढ़ाई करवाई जाती है जिसे डॉक्टर ऑफ मेडिसिन कहा जाता है। यही सर्जन बनने के लिए ऑपरेशन अगर आपको करना है तो आप एमएस यानी कि मास्टर ऑफ सर्जरी की पढ़ाई करेंगे और आपको ये पढ़ाई करवाई जाएगी। ओके, अब एमडी में स्पेशलाइजेशन कोर्स की सुविधा है। एमडी जब करी जाती है यानी कि बीमारियों के बारे में जब पढ़ा जाता है तो बॉडी के जो स्पेशल ऑर्गन्स होते हैं उसके लिए अलग-अलग पढ़ाई करवाई जाती है।
इवन बॉडी में जो हमारे पास हार्ट है, लंग्स हैं, किडनी है, इनकी स्पेशल पढ़ाई करवाई जाती है, अलग-अलग पढ़ाई यानी कि ऑर्गन से रिलेटेड। अब जैसे अगर हार्ट से जुड़ी बीमारियों के बारे में इलाज करना है आगे चलकर, तो एमडी कार्डियोलॉजिस्ट, वह व्यक्ति जो डॉक्टर बन रहा है आने वाले समय पर, वो एमडी कार्डियोलॉजिस्ट कहलाएगा। यही अगर वो सर्जरी कर रहा है तो एमएस की पढ़ाई वे करेगा, यानी कि मास्टर्स ऑफ सर्जरी की पढ़ाई करवाई जाएगी। अच्छा, इसी के साथ एमएस और एमडी के बाद सुपर स्पेशलिटी करवाई जाती है। सुपर स्पेशलिटी क्या होती है इसे समझ लेते हैं। देखिए, एमएस और एमडी के बाद ये होती है, इसमें स्पेशलिटी या फिर इसे सुपर स्पेशलिटी कहा जाता है, इसकी पढ़ाई होती है। एमडी के बाद डॉक्टर डीएम यानी कि डॉक्टरेट्स ऑफ मेडिसिन करते हैं, जो सुपर स्पेशलिटी कोर्स कहलाते हैं। इसमें पढ़ाई में अलग-अलग बॉडी पार्ट्स, हमारे बॉडी के अंदर बहुत सारे ऑर्गन्स है, बहुत पार्ट्स है, तो उसमें अलग-अलग पढ़ाई करवाई जाती है, शिक्षा दी जाती है, जिसके बाद व्यक्ति MBBS, D, MD, DM cardiologist कहलाता है। एग्जाम्पल के तौर पर अगर हम समझे, जैसे हार्ट से संबंधित बीमारियों में कई डॉक्टर उच्च कोर्स करना चाहते हैं और हायर एजुकेशन लेना चाहते हैं, तो वो डीएम कर सकते हैं। अच्छा, डीएम करने वाले डॉक्टर अपने अपने क्षेत्र के अंदर जिसमें उन्होंने पढ़ाई ली है उसमें वो सर्जरी भी कर सकते हैं। इसी डिग्री के समक्ष होती है एमसीएच, मास्टर ऑफ चिरूर्गी। अब यह कोर्स एमएस के बाद किया जाता है, यानी कि पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद ये कोर्स किया जाता है, जिसमें अलग-अलग बीमारियों के लिए सुपर स्पेशलिस्ट डॉक्टर बनते हैं। अब इसमें सुपर स्पेशलिस्ट सर्जन भी बना जाता है, यानी कि डॉक्टर्स के साथ-साथ सर्जन भी आप लोगों का बना जाता है, जिसमें brain, plastic surgery, cancer, uro आदि से संबंधित सर्जन बन सकते हैं। अब एक सवाल आप लोगों के लिए, आपका क्या कहना है? हमने बहुत सारी फनी वीडियोस भी देखी हैं जो डॉक्टर से रिलेटेड हैं, मतलब फनी वीडियो की बात मैं कर रही हूँ, जैसे इस प्रकार के चीज़ों को अंजाम दिया गया है कि YouTube की वीडियो देख के कहा जाता है कि मैं उस समय घर पर नहीं था या फिर मैंने उस समय क्लास को बंक कर लिया था जिस समय सिखाया जाता है। इस प्रकार की फनी वीडियोस हमने देखी हैं, पर ऐसा कुछ सीरियस तो नहीं देखने के लिए मिलता। हमें इस प्रकार का चीज़ देखने के लिए मिली है जहाँ एक कंपाउंडर की इतनी हिम्मत हो गई कि वो किसी की जान के साथ खेल सकता है। अब आपकी क्या राय है, क्या सजा मिलनी चाहिए, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और इस क्वेश्चन का भी आंसर कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा। मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में।